Hello and welcome to my channel Flavours of Rikis Kitchen. I hope कि आप सब हेल्दी हैं। आज एक breakfast का रेसिपी शेयर करने वाली हूँ आप सबके साथ। 10 मिनट्स इजी एंड क्विक, बहुत ही healthy breakfast का रेसिपी है ये। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाना है ये breakfast. इस breakfast का रेसिपी को बनाने के लिए हमें जो INGREDIENTS चाहिए वो मैंने चॉप करके ऑलरेडी ले लिया है। chopped onion है, chopped capsicum, chopped tomato, chopped green chilli और ग्रेट किया हुआ दो से तीन लहसुन के कलियाँ ले लिया है। एक बड़ा साइज़ का आलू Potato को मैंने बॉयल करके ले लिया है और उसे मैं एक ग्रेटर से ग्रेट करके कद्दूकस करके ले लेती हूँ एक बड़ा सा बोल में। बैटर हमें उसी में रेडी करना है। थोड़ा सा नमक डाल लेते हैं एज़ पर taste, जितना चाहिए होगा उतना आप डालिएगा, इसका कोई नाप नहीं है। Salt and sugar is always according to your taste. इसी के साथ डाल लेते हैं black pepper powder, काली मिर्च का पाउडर डाल लेते हैं, वो भी taste अनुसार। ज़्यादा तीखा खाना पसंद हो तो थोड़ा ज़्यादा डालिए, वरना कम डालिए। इसके साथ ही कुछ मसाला पाउडर डाल लेते हैं। मैंने यहाँ पे डाला है एक चम्मच, आधा आधा करके दो बार डाला है। एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है मैंने। अब इसके साथ जितने भी चॉप किया हुआ वेजीज़ है वो डाल लेंगे। सबसे पहले grated garlic डाल लेते हैं, उसके बाद एक एक करके onion, capsicum, tomato, green chilli last में डालेंगे, क्योंकि पहले एक मैं बना लूँगी बेबी के लिए। मेरे बेबी जो है वो नहीं खाता तीखा। उसके बाद बाद में मैं green chilli ऐड करूँगी। साथ ही मैं इधर दो एग ले लिया है, दोनों अंडे को मैं फोड़ करके उसी में ले लूँगी जिसमें मैंने सारे INGREDIENTS लिया है। अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से आलू के साथ मिक्स कर लेंगे, क्योंकि इसी में अगर oats और मैदा ये सब डाल लेंगे ना तो क्या है कि आ, मिक्स करने टाइम लम्स हो जाएगा, अच्छे से मिक्स नहीं होगा। तो एक fork ले लिया है मैंने और उस कांटे के हेल्प से आलू के साथ जितना भी INGREDIENTS मैंने लिया है, अंडा वगैरह सब चीज़ अच्छे से मिला लेंगे ताकि इवनली मिक्स हो जाए। अब इसमें हमें ऐड करना है हाफ कप oats. मैंने जैसा कि मैंने कहा कि जो breakfast मैं बना रही हूँ बहुत ही हेल्दी है। अंडे डाला गया है इसमें, बहुत सारे वेजीज है। यह है आटा, मैंने टू थर्ड कप आटा लिया है। इसमें आप मैदा डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं, सूजी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसका एकदम हेल्दियर वर्जन बना रही हूँ, इसीलिए मैं नहीं यूज़ किया मैदा। मैं डाला है टू थर्ड कप आटा और आधा कप oats डाल के, और इसमें मैंने एक बड़ा साइज़ का Potato डाला है, दो eggs डाला है और ढेर सारा वेजेस डाला है। अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से विस्क करके, हैंड विस्कर के हेल्प से विस्क करके इसे एक बैटर बना लेंगे स्मूथ सा। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और एक बैटर रेडी करेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होगा, ना ही बहुत ज़्यादा पतला। एक मीडियम थिकनेस वाला बैटर हमें रेडी करना है ऐसे। पानी थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा ताकि आप लम्स पकना, लम्स या गुठलियाँ अवॉइड कर सके। थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के करेंगे तो बहुत अच्छा बैटर रेडी होगा। लास्ट में इसमें हम डालेंगे चॉप किया हुआ फ्रेश हरे धनिए के पत्ते। इसे मैं ऐसे ही कैंची से कट करके डाल लेती हूँ। डेली सुबह उठ के नाश्ते में क्या बनाना है, ये एक बहुत बड़ा टेंशन होता है। रोज़ रोज़ एक तरीके का खाना, सैंडविच हो या ब्रेड टोस्ट हो, ये सब अच्छा नहीं लगता। हर रोज़ इडली डोसा भी अच्छा नहीं लगता। कभी-कभी टेस्ट में कुछ चेंज लाना ज़रूरी है। और साथ ही साथ क्योंकि हमें मॉर्निंग में उठ के जो फर्स्ट मील लेना है वो breakfast होता है, वो हमेशा हेल्दी लेना चाहिए। कोशिश तो कम से कम करना चाहिए कि कुछ हेल्दियर वर्जन ले breakfast का। तो ये जो रेसिपी है क्विकली बन जाता है। INGREDIENTS जो भी मैंने बोला वो सब घर में अवेलेबल होता है। आप फटाफट 10 मिनट के अंदर ये बैटर बना के और इसका चीला बना के आप सर्व कर सकते हैं मेयोनीज़ के साथ या तो टोमेटो केचप के साथ, जो आपको अच्छा लगे आप उसी के साथ सर्व कर सकते हैं। 10 मिनट में ढक्कन लगा के वो बोल को रख दिया था थोड़ा सा बैटर को सेट होने के लिए। उसके बाद मैं गैस ऑन करके एक फ्राई पैन रख दिया है। फ्राई पैन हल्का सा गर्म हो जाए उसमें मैंने ऑयल ब्रश कर लिया है। बहुत ही कम ऑयल में ये नाश्ता बन के रेडी हो जाता है। शुरू में तो आपको बस ब्रश करना है। उसके बाद मैं ऐसे दो दो स्पून, मैंने बड़ा वाला स्पून है, दो स्पून बैटर डाला है। बैटर को अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। स्ले गैस का फ्लेम को एकदम सिमर करके ढक के मैंने छोड़ दिया था दो तीन मिनट। दो तीन मिनट के बाद देखिए इसे हमें पलटाना है। बहुत ही ज़्यादा केयरफुली, बहुत ही ज़्यादा केयरफुली इसे हैंडल कीजिएगा। पलटने के टाइम में ये टूट जाने का चांसेस रहता है क्योंकि इसमें Potato है, अंडे है, ये बहुत बहुत सॉफ्ट है, एकदम नरम कॉटन जैसा। इसलिए इसे पलटने के टाइम में आपको बहुत ज़्यादा सब सावधानी बरतना है। बहुत हल्के हाथों से आपको इसे पलटना है वरना ये टूट जाएगा। दूसरे तरफ भी मैंने थोड़ा सा ऑयल ब्रश कर लिया था। अब इसे फिर से पलट के, अलट पलट के फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम में करके इसे अच्छे से दोनों तरफ से हमें फ्राई करना है। सेक लेना है एक्चुअली, डीप फ्राई तो नहीं है, सेक लेना है इसे। थोड़ा सा ऑयल का इस्तेमाल किया, आप ऑयल के बदले में बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपके मर्ज़ी। मैंने यहाँ पे ऑयल, सिंपल ऑयल का इस्तेमाल किया है। दोनों तरफ से सीख जाएगा, आपको कलर देख के पता चलेगा, ब्राउनिश गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। एक जो चीला है इसे हम लोग Oats Potato क्रेप भी कह सकते हैं, वो बन के रेडी हो गया है। एक रेडी हो गया है एकदम गरम गरम, दूसरा भी बना लेते हैं सेम तरीके से।
ये वाला breakfast मेरे ख्याल से बच्चे लोग जो है उन्हें भी बहुत ज़्यादा पसंद होगा और ये बहुत हेल्दी है। बच्चों को ऐसे तो आप वेजिटेबल्स खिला नहीं सकते हो, इसी बहाने बच्चों को आप वेजिटेबल्स भी खिला सकते हो। पूरा का पूरा पोषण जो है, न्यूट्रिशन जो है वो बच्चे के अंदर जाएगा। इसको आप डेफिनेटली घर में ट्राई कर सकते हो और breakfast में सर्व कर सकते हो। देखिए मैंने टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। टोमेटो केचप के साथ या मेयोनीज़ दोनों के, दोनों चीज़ों के साथ अच्छा लगता है। एक एक करके सारे क्रेप्स जो है वो मैं रेडी कर लेती हूँ। सिंपल लैंग्वेज में इसे चीला कह सकते हैं, जैसे बेसन का बनता है। और हाँ, इसमें आप सूजी भी डाल सकते हैं जैसा कि मैंने कहा, और Oats तो मैंने डाला ही है, और आप इसमें बेसन भी डाल सकते हैं। सारे चीज़ मिला के आप बना सकते हैं। एक एक करके सारे क्रेप्स रेडी कर लिया है मैंने। एकदम परफेक्ट हेल्दी नाश्ता बन के रेडी हो गया है। इसे आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि कैसा लगा। I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे channel Flavors of Rikis Kitchen को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मेरे चैनल को फॉलो कीजिए। मेरे सारे के सारे यूनिक रेसिपीज़ एक से बढ़कर एक रेसिपीज़ मैंने शेयर किया है, उसे प्लीज़ देखिएगा, घर में ट्राई कीजिएगा। चलिए, stay safe, stay healthy, take care and bye bye.